Welcome back friends to another new episode of Market Yatra. मैं Amardev Singh, senior vice president at Angel One, आपका इस एपिसोड में स्वागत करता हूँ। आज के एपिसोड में मैं कमोडिटी मार्केट्स पे और commodities पे बात करूँगा कि commodities क्या हैं, किन बातों पे ध्यान देना चाहिए और उन्हें कैसे आप ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हाँ, do not forget to press the bell icon so that you don't miss any update from us. Commodities एक ऐसा एसेट क्लास है जो ग्लोबली ट्रेड होता है और हमारी ज़िंदगी में हम इसे रोज़ इस्तेमाल करते हैं। अब commodities में दो कैटेगरीज होती हैं, एक नॉन एग्री commodities और दूसरा agri commodities. Non agri commodities में एक होता है बुलियन पैक जिसमें गोल्ड और सिल्वर आता है, दूसरा होता है एनर्जी पैक जिसमें क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस आता है, तीसरा होता है बेस मेटल्स पैक जिसमें copper, zinc, aluminium, nickel, lead ये सारे commodities आते हैं। जिस तरह से नॉन एग्री commodities होते हैं वैसे ही एग्री commodities भी ट्रेड होते हैं, जिनमें जीरा, पेपर, ग्वार सीड, ग्वार गम, मेंथा, कॉटन और भी काफ़ी एग्री commodities ट्रेड होते हैं। इंडिया में चार कमोडिटी एक्सचेंजेस हैं, M C X, N C D X, N S E और बी एस ई। तो इनमें देखा जाएगा तो मेजर नॉन एग्री commodities जो हैं वो एम सी एक्स पे ट्रेड होती हैं और जो मेजर एग्री commodities हैं वो एन सी डी एक्स पे ट्रेड होती हैं। और इन commodities का जो ट्रेडिंग टाइम है, तो जो नॉन एग्री commodities हैं वो सुबह नौ बजे से रात साढ़े ग्यारह और ग्यारह पचपन तक ट्रेड होती हैं और जो एग्री commodities हैं वो सुबह नौ बजे से शाम पाँच बजे तक ट्रेड होती हैं। तो आपको इन बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि commodities एक ग्लोबल एसेट क्लास है। तो चाहे वो commodities यूएस में ट्रेड हो, चाइना में ट्रेड हो, जापान में ट्रेड हो, इंडिया में ट्रेड हो, तो वो कमोडिटी की प्राइस जो है वो यदि डॉलर में बात करूँ तो वो लोकल करेंसीज में ट्रांसलेट हो जाती है। जैसे यूएस में डॉलर टर्म्स में बात होगी, इंडिया में रूपी टर्म्स में बात होगी। तो जो बेंचमार्क प्राइसेस जो देखा जाता है वो गोल्ड के लिए कॉमेक्स देखा जाता है जो यूएस में है। उसी तरह से एनर्जी के लिए आपका नाइमेक्स देखा जाता है जो अगेन यूएस में है, और बेस मेटल्स के लिए लंदन मेटल एक्सचेंज एलएमई जिसे कहते हैं उसे देखा जाता है। अब यदि आप commodities ट्रेड करना चाहते हैं तो एक तो स्पॉट मार्केट होता है जहां आप स्पॉट में जाके फिजिकल मार्केट मंडीज जैसे हो गए उसमें आप एग्री commodities ट्रेड करते हैं। यदि आप गोल्ड सिल्वर फिजिकल खरीदना चाहते हैं तो वो आप फिर मार्केट से ज्वेलर के पास से खरीद सकते हैं। इसके अलावा commodities ऑनलाइन ट्रेड होते हैं एक्सचेंजेस पे, जैसा मैंने आपको एक्सचेंजेस के नाम बताए, M C X, N C D X, N S E, B S E, इन पे commodities की जो ट्रेडिंग होती है तो ये ऑनलाइन ट्रेडिंग होती है और इसका जो रेगुलेटर है that is SEBI.
तो ये सब जो commodities हैं आप यहाँ ट्रेड कर सकते हैं। तो इसमें फ्यूचर्स और ऑप्शंस जो हैं वो commodities में अवेलेबल हैं, तो आप फ्यूचर्स और ऑप्शंस ट्रेड कर सकते हैं इन एक्सचेंजेस पर। तो जब आप commodities एक्सचेंजेस पे ट्रेड करते हैं, चाहे फ्यूचर्स ट्रेड करते हैं या ऑप्शंस ट्रेड करते हैं, तो आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि वो कमोडिटी का लॉट साइज़ क्या है, उस कमोडिटी की एक्सपायरी कब है और प्राइस मूवमेंट्स कैसे उस कमोडिटी के चल रहे हैं, किन फैक्टर्स से प्राइस मूवमेंट इम्पैक्ट हो रहा है। तो कुछ फंडामेंटल फैक्टर्स रहेंगे, कुछ टेक्निकल फैक्टर्स रहेंगे। तो फॉर एग्जांपल यदि मैं गोल्ड की बात करूं तो गोल्ड में गोल्ड यदि मैं वन किलो कॉन्ट्रैक्ट की बात करूं तो गोल्ड वन किलो कॉन्ट्रैक्ट है, उसके जो है बाई मंथली कॉन्ट्रैक्ट्स अवेलेबल रहते हैं। तो जैसे फरवरी में कॉन्ट्रैक्ट, फरवरी का कॉन्ट्रैक्ट रहा, फिर अप्रैल का रहा, फिर जून का रहा, फिर अगस्त का रहा। तो इस तरह से बाई मंथली कॉन्ट्रैक्ट्स अवेलेबल रहते हैं वन किलो के। तो और इसकी जो एक्सपायरी रहती है वो first we first week of the month में होती है। तो फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में इसकी एक्सपायरी रहेगी। तो हमेशा आप देखेंगे कि ये अक्रॉस द बोर्ड सारे commodities में जनरली आप देखा जाएगा कि जो सबसे ज़्यादा लिक्विड कॉन्ट्रैक्ट है वो नियर मंथ कॉन्ट्रैक्ट रहता है, क्योंकि उसमें ज़्यादा मार्केट पार्टिसिपेंट्स उसमें ट्रेड करते हैं। और आप देखेंगे कि जो बिड एंड आस्क स्प्रेड है वो भी उसमें सबसे कम है। और तो आपको ये भी देख सकते हैं कि ओपन इंटरेस्ट जिसे कहते हैं वो भी सबसे ज़्यादा नियर मंथ कॉन्ट्रैक्ट में है। तो आप नियर मंथ कॉन्ट्रैक्ट में ही ट्रेड करना उचित रहता है यदि आप फ्यूचर्स या ऑप्शंस ट्रेड करते हैं। तो जैसे जिस तरह से हम लोग एक्सपायरी की बात कर रहे हैं वैसे ही लॉट साइज़ भी होता है। तो हर एक कमोडिटी का लॉट साइज़ भी समझना बहुत ज़रूरी है, बिना ये सब समझे commodities में कभी ट्रेड नहीं करना चाहिए। तो फॉर एग्जांपल गोल्ड की मैं बात करूं तो गोल्ड में एक वन किलो कॉन्ट्रैक्ट भी है, गोल्ड में गोल्ड मिनी जिसे कहते हैं वो हंड्रेड ग्राम्स कॉन्ट्रैक्ट भी है, गोल्ड गिनी करके कॉन्ट्रैक्ट है जो एट ग्राम्स का कॉन्ट्रैक्ट है, इसके अलावा गोल्ड पेटल है जो वन ग्राम का कॉन्ट्रैक्ट है। तो इस तरह से हर एक कमोडिटी जो है उसके अपने कुछ लॉट साइजेस रहते हैं, तो वो समझना बहुत ज़रूरी है, उसकी एक्सपायरी कब है वो समझना बहुत ज़रूरी है, और जैसा मैंने कहा प्राइस मूवमेंट्स के बारे में भी समझना ज़रूरी है। कमोडिटी एक्सचेंजेस में ओवर अ टाइम हम लोगों ने देखा है कि जो ऑप्शंस की जो वॉल्यूम है वो भी काफ़ी बढ़ रही है, वो भी काफ़ी इंक्रीज़ हो रही है। तो हम लोगों ने ये देखा है कि जो ऑप्शंस में एनर्जी ऑप्शंस, चाहे वो क्रूड ऑयल हो, नेचुरल गैस हो, इसके अलावा गोल्ड एंड सिल्वर, इन सब में काफ़ी मार्केट पार्टिसिपेंट्स जो हैं वो आ रहे हैं और इनमें सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी और वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं। तो यदि आप कमोडिटी ऑप्शंस में ट्रेड करना चाहते हैं तो ये बेसिकली आप ये समझिए, चाहे वो निफ्टी ऑप्शंस हो, बैंक निफ्टी ऑप्शंस हो, गोल्ड ऑप्शंस हो, क्रूड ऑप्शंस हो, वो उनके जो कॉन्ट्रैक्ट स्पेसिफिकेशंस सबके डिफरेंट रहेंगे, बट मोर और लेस वो जो बेसिक्स है वो सेम रहेगा। तो यहाँ क्या होता है कि क्रूड ऑयल एक अंडरलाइंग है तो क्रूड ऑप्शंस हो गए, और निफ्टी अंडरलाइंग है तो निफ्टी ऑप्शंस हो गए। तो आपको हर एक जिस भी commodity का आप ऑप्शन ट्रेड करना चाहते हैं, अगेन आपको उसका लॉट साइज, आपको उसकी एक्सपायरी, ये सब आपको समझना बहुत ज़रूरी है। तो जब आप इन बातों को समझते हैं और आप किसी commodity में ट्रेड करना चाहते हैं, चाहे ऑप्शंस में या फ्यूचर्स में, तो इसके अलावा आपको फंडामेंटल फैक्टर्स, जैसे commodities क्योंकि ग्लोबल इन नेचर है तो इन पे जैसे क्रूड ऑयल एनर्जी है तो जियोपॉलिटिकल टेंशंस या रशिया यूक्रेन वॉर, इसके अलावा यदि मिडल ईस्ट में कुछ होता है तो उसका इम्पैक्ट क्रूड ऑयल एनर्जी पे हमें देखने को मिलता है। तो हर एक commodity जो है, चाहे वो एनर्जी हो, बेस मेटल्स हो या बुलियन हो, जैसे गोल्ड है, gold is considered a safe haven asset, gold is considered a hedge against inflation. तो जब इन्फ्लेशन बढ़ने लगता है तो गोल्ड में लोगों की जो इंटरेस्ट है वो बढ़ती है। क्योंकि तो इस तरह से commodities के अपने कुछ फंडामेंटल फैक्टर्स हैं जो ड्राइव करते हैं, तो वो समझना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा आप टेक्निकल्स भी commodities में यूज़ कर सकते हैं, जैसे आप इक्विटीज़ में टेक्निकल्स यूज़ करते हैं वैसे आप commodities में भी टेक्निकल्स यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि commodities में भी, क्योंकि they are in global in nature, तो इसमें भी टेक्निकल्स काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। और जो मेजर इवेंट्स हैं, ग्लोबल इवेंट्स हैं, उन पे भी आपको ध्यान रखना ज़रूरी है, बिकॉज इनका इम्पैक्ट भी commodities, because commodities is an asset class, commodities पे इफेक्ट करता है। तो जब आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो you can become successful in trading in commodities. तो आज के वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं कि आपको कमोडिटी मार्केट्स पे एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग ज़रूर हुई होगी, और आई रिक्वेस्ट यू कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर करें। और uh, आने वाले कमोडिटी वीडियोस में हम लोग gold, silver, crude oil, energy, ये सब पे भी बात करेंगे। And till we meet again, wish you all the best.
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.